Relation between relation between U V F for concave mirror, con, concave mirror के लिए और कौन सी वर्चुअल, virtual image के लिए। concave mirror में हमने रियल इमेज के लिए किया था, अब virtual image के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो virtual image यहाँ बनती है मिरर के पीछे। तो पहले रे डायग्राम हम बना लेते हैं। ये आपका बना concave mirror, पॉलिश्ड सरफेस बनाई, ये है principal axis, pole, centre of curvature और सेंटर ऑफ कर्वेचर पोल के ठीक बीचों बीच फोकस पॉइंट। ऑब्जेक्ट रखा हमने यहाँ, this is the object between focus and pole, ठीक है। एक रे ऑफ लाइट इंसिडेंट की हमने, ray of light incident parallel to principal axis passes through focus point, focus से चली गई। Next ray of light from optical centre and it retrace back on its own path, अपने ही रास्ते पर ये लौट गई। अब ये दोनों लाइट रेज आगे डाइवर्जिंग है, तो डाइवर्जिंग में मिलेंगी नहीं कहीं भी ये। Then they appear to meet when they are produced backwards, यहाँ पीछे बैकवर्ड्स प्रोड्यूस किया। This is the real image, oh sorry, this is the virtual image, this is the object A B, A dash B dash is the virtual image of AB. Virtual इसलिए because the light rays appears to be diverging from a point. Mark कर लेते हैं अपने पोल से डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, ये बना माइनस यू। पोल से फोकस तक डिस्टेंस ऑफ इमेज भी बना लेते हैं। पोल से डिस्टेंस ऑफ इमेज, इस बार क्योंकि हम light ray, incident light ray की डायरेक्शन में चल रहे हैं इमेज तक पहुँचने के लिए, तो ये प्लस we.
क्या ले जा रही हैं?
पी से बी डैश तक वी बना, फिर इसके बाद पोल से फोकल लेंथ फोकस पॉइंट तक माइनस एफ, पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर तक माइनस आर। ये सारे हमारे पैरामीटर्स हो गए। सेम वही कहानी है इसमें भी, वही दो ट्राइंगल्स लेने हैं जिन ट्राइंगल्स को हमने पहले लिया था। बस यहाँ से एक ये परपेंडिकुलर और ड्रॉप करना आपने। परपेंडिकुलर क्या लिखा था हमने, इसको एम लिखा था, दिस इज परपेंडिकुलर। ट्राइंगल लेंगे हम ए बी सी के साथ A dash B dash C. Triangle A dash B dash C is similar to triangle A B C. क्यों? क्योंकि सी एंगल दोनों में कॉमन है, यहाँ राइट एंगल बनता है और इधर भी राइट एंगल बनता है। ए ए प्रॉपर्टी से दोनों ट्राइंगल्स कैसे similar, triangles A dash triangle A, A dash B dash C के साथ सिमिलर है ए बी सी। क्या बना? ये बनता है triangle A dash B dash A dash B dash C similar triangle A B C, A A similarity से, करेक्ट। अब यहाँ हम ले लें perpendicular A dash B dash के साथ perpendicular A B, A dash B dash by A B equals base यहाँ है B dash C, B dash C और इसका बेस कितना हुआ बी सी। ठीक है, फिर से हम लेते हैं एक और ट्राइंगल। इस बार देखिएगा ट्राइंगल, अभी हमने कौन से लिए थे ट्राइंगल, शेडिंग करूं क्या इसको? नहीं, ये ट्राइंगल था आपका, ये पूरा ट्राइंगल, इसके साथ लिया था ये ट्राइंगल, ये वाला ए बी सी। ठीक है, अब उसके बाद लेते हैं हम ट्राइंगल ये वाला जिसमें एफ आ रहा है, ए, इस पॉइंट को मुझे लिखना है यहाँ डी, डी एम एफ। ये देखिए ये ट्राइंगल है डी एम एफ, मिला D M F, triangle D M F. और इस ट्राइंगल डी एम एफ के साथ क्या लेंगे, इस ट्राइंगल डी एम एफ के साथ लेंगे पूरा हम A dash B dash F, ये पूरा यहाँ तक। एफ एंगल दोनों में कॉमन है, यहाँ बी डैश राइट एंगल, यहाँ एम राइट एंगल। तो triangle D M F similar A dash B dash F, या ए डैश बी डैश पहले लिखूंगा, A dash B dash F similar D M F. तो क्या लिखा हमने, Triangle A dash B dash F similar triangle D M F, D M F. अब यहाँ से रेशियो फाइंड करें, A dash B dash perpendicular के साथ D M perpendicular, B dash F के साथ बेस एम एफ। क्या लिखा जाएगा? A dash B dash by A B equals M F, sorry sorry D M by M F. देखिए फिर से A dash B dash perpendicular के साथ A D M perpendicular, B dash F के साथ बेस एम एफ। अब यहाँ देखें कि D M equals A dash B dash, sorry A B, क्योंकि ये पूरा आपका रेक्टेंगल बन रहा है तो डी एम को हम ए बी से सब्स्टिट्यूट करेंगे और small aperture small large curve, small curvature के लिए small aperture and large radius of curvature के लिए M is very close to P, तो जहाँ एम पॉइंट लिखा इसे हम पी पॉइंट यहाँ लिख देंगे। तो क्या लिखा हमने कि D M is equals to है A B and for small aperture and large radius of curvature, large radius of curvature के लिए क्या बनता, हम लिखेंगे M point M, M is very close to P, hence A dash B dash by A dash B dash के साथ यहाँ क्या था देखो, A dash B dash by A B, ये तो साइड एज इट इज रखनी है हमने, A dash B dash by A B equals यहाँ था डी एम, क्या था ये डी एम, डी एम को हमने सब्सटीट्यूट करना है किससे, डी एम को सब्सटीट्यूट करना है ए बी से, और क्योंकि एम बहुत क्लोज है तो एम एफ को सब्सटीट्यूट करना है पी एफ से। तो ये क्या बना देखो, D M upon M F, D M का बन जाएगा ए बी, एम एफ का बन जाएगा पी एफ। ये बना आपके लिए क्या, A B by P F. अब यहाँ जितने भी ये पैरामीटर्स आ रहे हैं इन सारे पैरामीटर्स को हमने सब्सटीट्यूट कर देना है, सारे पैरामीटर्स को हमने सब्सटीट्यूट कर देना है किसकी टर्म्स में। कुल मिलाकर के आपको ये बात याद रखनी होती है कि सभी मेजरमेंट्स में, सभी मेजरमेंट्स में पी जरूर आ जाए। ए डैश बी डैश में पी लाना है हमने, ए डैश बी डैश में लाना है पी। तो ए डैश बी डैश क्या है देखिए जरा ध्यान से, ए डैश बी डैश ये देखिए Oh sorry, A dash B dash को अभी तो हमने कंपेयर करना है, किसे कंपेयर करना है? A dash B dash upon A B is equal to B dash C upon B C. और यहाँ से अभी A dash B dash upon A B निकलता है A B by P F. Mistake की है मैंने, क्या मिस्टेक की देखो, मुझे लेने थे ट्रायंगल, कौन से लेने triangle? A dash B dash F के साथ D M F, D M F. A dash B dash perpendicular लिया तो मुझे लेना था डी एम परपेंडिकुलर, और मैंने क्या लिख दिया यहाँ, यहाँ लिख दिया सीधे सीधे ए बी। तो ये मिस्टेक हो गई मेरी, इसे दोबारा लिख रहा हूँ पूरा, देखिए ध्यान से फिर से। A dash B dash F is similar to D M F, A dash B dash F is similar to D M F, और ए डैश बी डैश के साथ मुझे क्या लेना है, डी एम लेना है, A dash B dash upon D M, A dash B dash upon D M equals, अब क्या लेना है, इनके बेस लेने, पूरा बेस कितना, B dash F, B dash के साथ कितना एफ है, कितना बेस है, एम एफ, तो B dash F upon M F, क्या लिखा है मुझे यहाँ, B dash F upon M F. और फिर हम बात करेंगे किस क्या, कि D M is equals to क्या है, ए बी है, क्यों है ये, opposite sides of a rectangle. कौन से रेक्टेंगल की अपोजिट साइड्स हैं ये दोनों, देखिए यहाँ ये 90 डिग्री 90 डिग्री, तो पूरा का पूरा रेक्टेंगल बन गया। कौन, A D M B, A D M B is a rectangle, rectangle की अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, तो D M equals A B. और स्मॉल एपर्चर और लार्ज रेडियस ऑफ कर्वेचर के लिए एम वेरी क्लोज है, तो जहां पॉइंट एम लिखा उस पॉइंट एम को हम हटा करके सब्सटीट्यूट कर देंगे point P, because M is very close to P. तो क्या लिखा जाएगा, for small aperture and large radius of curvature, M is very close to P. तो जहां M, M आ रहा है वहां हम P लिख देंगे। तो A dash B dash upon D M को लिखा A B equals B dash F upon P F, M को हटाकर P रख दिया। This is equation number 2। और A dash B dash upon A B की एक इक्वेशन ऑलरेडी आपके पास आती है, ये इक्वेशन नंबर 1। दोनों को कंपेयर करें, A dash B dash upon A B और यहाँ भी क्या है, A dash B dash upon A B. यहाँ क्या है देखिए, B dash C by A B, यहाँ क्या है, B dash F by P F. दोनों को कंपेयर कर दिया तो यहाँ इक्वेशन 1 से उठाया B dash C by B C, From equation one and two, दोनों इक्वेशंस को लिया तो फर्स्ट इक्वेशन से आया B dash C by B C और सेकंड इक्वेशन से आया B dash F by P F. अब इनमें से सब में से हमने इस तरह लेना कि हर जगह पी जरूर आए, क्योंकि all the measurements are to be measured from P. सारी की सारी मेजरमेंट्स कहाँ से लेनी हमें? सारी की सारी मेजरमेंट्स हमें पी से ही लेनी, तो पी जरूर आ जाए। कुछ ऐसा करेंगे कि पी जरूर आ जाए, तो B dash C, B dash C यहाँ से ब्रेक करते हैं इस तरह कि पी जरूर आ जाए। देखो this is B dash, this is C, तो बी डैश सी को आप पूरा क्या लिख सकते हैं? P B dash plus P C. B dash से सी तक, बी डैश से सी तक बीच में पॉइंट पी है ये, तो बी डैश सी कितना हो गया? P B dash plus P C. इसे हम लिखेंगे क्या? P B dash plus P C. B C को क्या लिखना है देखिए जरा, B C, this is B C. B C में हम लिखेंगे P C minus P B, P जरूर लाना हमने, तो पी सी में से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए P B, P C minus P B. क्या लिखा इसे? P C minus P B is equals to, अब उसके बाद क्या बचता है? बी डैश एफ बचता है आपका। B dash F, B dash F कहाँ है? ये रहा B dash F, this is B dash F. तो बी डैश एफ में बीच में पॉइंट पी पड़ रहा है, बी डैश एफ को हम लिखेंगे P B dash plus P F, P B dash plus P F. क्या बना? P B dash plus P F divided by P F तो आपका आ ही रहा है। अब सब जगह P P P P P P आ चुका और पी से ही हमें मेजरमेंट करने हैं सारे के सारे डिस्टेंसेस। तो अब सब्सटीट्यूट करना शुरू कर देते हैं। पी बी डैश कितना है देखें जरा, पी बी डैश कितना है? P B dash, P B dash is plus V, तो पी बी डैश को मैंने सब्सटीट्यूट किया plus V. P C, P C कितना है देखें जरा, पी टू सी है माइनस आर, सब्सटीट्यूट किया मैंने इसको minus R. P C minus R है, माइनस पी बी, पी बी देखते हैं पी बी क्या है, पी से बी तक है माइनस यू, तो सब्सटीट्यूट किया minus U equals P B dash, P B dash P से बी डैश तक कितना है, पी से बी डैश तक है प्लस वी, तो पी बी डैश सब्सटीट्यूट किया आपने कितना, plus V plus P F, P से एफ तक, पी से एफ तक क्या है, फोकल लेंथ है माइनस एफ, सब्सटीट्यूट किया minus F divided by P F, ये भी माइनस एफ है। इसके बाद आपकी कुछ भी नहीं है, सिंपल मैथमेटिक्स है, इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई करना आपको, क्या बना प्लस वी, इसको मैं लिख देता हूँ minus two F, okay, minus two F और plus U equals plus V minus F by minus F. अब आप इसे सिंपली मल्टीप्लाई कर लीजिए। कैसे मल्टीप्लाई करेंगे इसे आप, minus V, sorry V और एफ की multiplication minus V F plus two F square equals, यहाँ मल्टीप्लाई किया माइनस टू वी एफ, फिर इसे मल्टीप्लाई किया प्लस यू वी, और ये मल्टीप्लाई किया तो बनेगा प्लस टू एफ स्क्वायर, और फिर यहाँ मल्टीप्लाई किया तो क्या बन जाएगा minus U F. Two F square, two F square दोनों साइड है, ख़त्म कर दीजिए। और जिसमें एफ आ रहे हैं उन्हें एक साइड ले लीजिए, और जिसमें एफ नहीं है उन्हें एक साइड रख लीजिए। ये देखिए माइनस वी एफ है ये, और ये टू वी एफ यहाँ से उधर आकर प्लस हो गया, इसे भी ले लेते हैं हम, प्लस यू एफ हो गया, इज इक्वल्स टू में यहाँ कुछ नहीं बचा, ये तो ये रहा टू वी एफ आ चुका, यू वी बचा आपका, टू एफ स्क्वायर खत्म हो चुका, और माइनस यू एफ हम इधर ले चुके हैं। इधर क्या बचता है अब ये, अब ये बचता आपका V F plus U F equals U V. पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर दीजिए, किससे डिवाइड कर दीजिए, यू वी एफ से, तो यहाँ बच जाना आपका one by U plus one by V equals one by F. ये आपकी पूरी की पूरी इक्वेशन तैयार हो गई। लीनियर मैग्निफिकेशन के लिए क्या करना आपने, लीनियर मैग्निफिकेशन के लिए दो ट्रायंगल लेने हैं और दो ट्रायंगल आपके पास हैं। ये कौन से दो ट्रायंगल लेने? नहीं, पहले हमने एक और रे यहाँ से लेनी पड़ेगी पिछली बार की तरह ही। कहाँ से? ए से। ए से कहाँ पर आप इसे इंसिडेंट कराएं, इसे ए से इंसिडेंट कराएं आप सीधा पी पर। तो ये ए से इंसिडेंट हुई, पोल पर इंसिडेंट हुई सीधा, और क्योंकि दो रेज जहां मिल रही हैं ए डैश पर, वहीं इस तीसरी को भी जाना है। हम अपनी कन्वीनियंस के लिए दो रे लेते हैं, लेकिन एक्चुअल में तो हजारों लाखों रेज होती हैं। ये ये तीसरी रे हो गई, चलो ठीक है। यहाँ ये एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये बना आपका angle of reflection, I equals R हम यूज करेंगे। मेरे ख्याल से डायग्राम ज्यादा कंजस्टेड हो गया, दोबारा बनाऊं क्या, बोलो। तो A B A B P triangle है ये रहा आपका, ठीक है। और एक ट्रायंगल लेना आपको A dash B dash P, A dash B dash P लेना आपको एक ट्रायंगल, ठीक। तो ए बी पी के साथ A dash B dash P लेना। अब देखना जरा ध्यान से, ये आई इक्वल्स आर है और ये वर्टिकली अपोजिट हो जाएंगे, ये एंगल भी किसके इक्वल हुआ, आर के इक्वल हुआ। तो मैं लिख नहीं रहा इसको, सिमिलरिटी हो गई, कौन कौन सी सिमिलरिटी हो गई, A dash B dash P similar to A B P, ये एंगल दोनों इक्वल। भाई ये आई अगर आपका एक्स है तो आर भी एक्स है, और ये वर्टिकली अपोजिट है तो ये भी एक्स एंगल, ये तीनों एंगल एक बिल्कुल एक बराबर के हैं। तो ट्राइंगल ए बी पी का ये कौन सा एंगल ए पी बी और triangle A dash B dash P का कौन सा triangle A dash B A dash P B dash, दोनों आपस में न्यूमेरिकली इक्वल है और ये राइट एंगल राइट एंगल बन गया। तो triangle A dash B dash P similar to triangle A B P, क्या बना? Triangle A dash B dash P similar triangle A B P. A dash B dash के साथ लिया आपने ए बी, ठीक है, परपेंडिकुलर के साथ perpendicular, A dash B dash के साथ ए बी, इसका बेस पी बी डैश और इसका बेस पी बी। तो यहां से क्या आया आपका P B dash by P B. अब ए डैश बी डैश क्या है देखना जरा ध्यान से। ए डैश बी डैश ये आपकी हाइट ऑफ इमेज है जो कि इस टाइम है प्लस में। ए बी क्या है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है जो कि इस टाइम है प्लस में, क्योंकि हम up the principal axis measure कर रहे हैं। और बाकी दोनों तो लिखा हुआ ही है ये। पी बी डैश कितना है प्लस वी और पी बी कितना है माइनस यू। सब्सटीट्यूट कर दें इसमें सब कुछ, सब्सटीट्यूट कर दिया आपने तो ए डैश बी डैश बना plus H two, A B बना प्लस एच वन और पी बी डैश है प्लस वी और ये है माइनस यू, ठीक है। तो यहां से इक्वेशन निकल कर आई आपकी H two by H one equals minus V by U. ये तो इक्वेशन आई। और फिर हम लिखते हैं एक छोटी सी बात, एक छोटा सा स्टेटमेंट लिखते हैं, क्या, by the definition of, by definition of, by the definition of linear magnification m, m equals है h2 by h1 which is equal to minus v by u. This is the linear magnification. Linear magnification का फॉर्मूला वही निकल कर आएगा जो आपका निकल कर आया था रियल इमेज से। ये concave mirror के लिए virtual image है, वो हमने कल किया था, concave mirror के लिए रियल इमेज, दोनों से एक ही फॉर्मूला निकल कर आना, कोई डिफरेंस नहीं।